होलिका दहन के बारे में कुछ बताना चाह रही हूँ, धन्यवाद। सबसे पहली चीज़ ज़रूरी बात यह है कि होलिका दहन के दिन सरसों का उपटन ज़रूर लगाना चाहिए। सरसों का उपटन लगा के जो मैल निकलता है उसको होली की अग्नि में डालना चाहिए। जिस तरह बुराई का अंत हुआ था उसी तरह शरीर के जितने भी मर्ज हैं सब दूर हो जाते हैं, इसलिए इसको अग्नि में ज़रूर डालना चाहिए। जो मैल निकलता है उसके साथ साथ उसमें गेहूं का आटा अथवा गेहूं की बाली या गेहूं के चार पांच दाने, चीनी, गुड़, जो भी कुछ आपके पास है ये सब सामग्री लेके और साथ में जो उपटन की मैल निकली हुई है उसको लेके होली के अग्नि में डालें, सात परिक्रमा लगाएं और जल चढ़ाएं। और जो है इस दिन दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। और अबीर गुलाल लगाएं, सभी से मिले जुलें, बुराई का अंत होता है। इस दिन जो भी कुछ दान दक्षिणा करते हैं बहुत ही अच्छा रहता है। जो हो सके दान दक्षिणा करिए और फूल पुष्प आदि सब लेके होलिका की पूजा करिए। अगर कहीं पर आपके आसपास होलिका जल रही है तो अच्छी बात है, वहाँ पर जाके आप पूजा करिए। नहीं जल रही है तो आप अपने घर में ही पाँच उपले या ग्यारह उपले जो भी आपके पास बनाए हैं बड़गुल्ले, उसको जो है उसको जलाइए और सात फेरा लगा के चक्कर लगाइए, पूजा करिए। धन्यवाद।